रादोर के डेरा खुर्दबन के पास पश्मी अमना नहर की पटरी एक बार फिर तूटने के एक अगार पर पहुँच गई है करनाल के गाउश शेक्पुरा के पास नहर की पटरी तूटने के बाद जैसे ही पश्मी अमना नहर का पानी कम करवाया गया तो इसके बाद आज रादोर के डेरा खुदबन के पास विभाग द्वारा नहर की पट्री की रोख थाम के लिए लगाए गए अस्थाई कारेय डह गए जिसे नहर के पास रहने वाले ग्रामिन सहम गए और उन्होंने तुरंत इसकी सूचना सिचाई विभाग को दी सूचना पाकर मौके पर पहुंचे विभागी अधिकारी पट्री की रोख थाम की बात कह रहे हैं जबकि ग्रामिनों का आरौप था कि अगर विभाग इस पट्री पर पहले ही पक्के परबंद करवाता तो इस प्रकार के हालाइत ना बनते महीं ग्रामिनों ने कहा कि विभाग द्वारा बिना नहर के किनारे पक्के किये नहर में पानी की खिशंता बढ़ा दी है जिस कारण ही करनाल के पास भी नहर की पत्री तूटी है पहले भी टूटने वाड़ी उगी ती और पहले कट्टे कुट्टे लगाए ना पत्थर तो लगाया नी था तो पानी उत्रने तो कट्टे निच्चा बैठ गे दोबारा फिर यह समस्या आएगी अब टूटने काई खत्रा फसल बरबाद हो जगी बस्ती बरबाद हो जगी अभी आप देख सकते हो अभी आज सुबह की बात कल रात की बात है वहाँ पर इंद्री में नदी तूटी और कई गाउं में पानी बर चुका है ऐसी यहाँ पर भी कई गाउं लगते हैं और फसल है जो वही बरबाद हो सकती है अगर परसासन इसको पहले से ही सही मुझबूती दी हो तो आज ही ही आप नहोंती इसमें पानी बहुत अधिक ज्यादा छूड़ा जा रहा है हर साल की मताबिक इस साल बहुत ज्यादा अधिक है पानी और जो इन्होंने परसासन ने काम लगया वा था उस काम को पूरा तो हुआ नहीं और पानी अधिक से अधिक छोड़ दिया इसमें जिसकी वज़े से समस्य आ रहे हैं कि जगह जगह से नदी की पेटडियां तूट रही है हालांकि विभाग के जेज बुर्जीत सिंग का कहना था कि बरसाती सीजन के चलते पेचिंग क से कारे रोकना बड़ा है साथी सीजन के बाद नहर के किनारे पके किया जाने का कारे किया जाएगा वेख्त हुई थि उसको अपने रिपेइर करा दिया पानी की वजह से थोड़ी वह दिक्कत आ रहे है बरसाती चल ज्यक्य कोई दिकत ने इसको सारे कोक्य करवाई कितनी कि पत्थर अभी लगाया जाएंगे जहां पर पत्थर की जूड़ता हैं पत्थर लगाया जाएगा जाएगा हां जी क्योंकि उसके बाद हमें स्टोन पिचिंग का भी वरक है यहां पर ब्यूरो रिपोर्ट रादोर्ट टाइम्स